Civics chapter number eight class six और चैप्टर का नाम है rural livelihood. तो बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के NCERT क्वेश्चन आंसर्स। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, you have probably noticed that people in Kalpattu are engaged in a variety of non farm activities, list five of these, है ना। कलपट्टू गांव की जो कहानी आपने इस चैप्टर में पढ़ी है ना, उसमें बहुत सारे लोग हैं जो नॉन फार्म एक्टिविटीज़ में इंगेज्ड हैं। अब नॉन फार्म एक्टिविटी का मतलब क्या? मतलब वो खेती नहीं कर रहे हैं, खेती के अलावा बहुत सारे काम वो लोग कर रहे हैं। तो वो नॉन फार्म एक्टिविटीज़ कौन सी हैं, उनमें से कुछ फाइव बतानी है। तो फाइव से ज़्यादा ही हम इस आंसर में बताएंगे डेफिनेटली। हमारा फर्स्ट पॉइंट है making basket, utensils, pots, bricks, bullock carts etcetera. यानी कि कुछ लोग ऐसे हैं जो बास्केट बना रहे हैं, यूटेंसिल्स बर्तन बना रहे हैं, पोट्स बना रहे हैं, ब्रिक ईंटें बना रहे हैं, हम्म, बुलॉक कार्ट्स जो छकड़े होते हैं वो सब बना रहे हैं। तो बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग वहाँ पे हो रही है, बहुत तरह की चीज़ें वहाँ पे बनाई जा रही हैं। ये चीज़ हो गई। हम्म, दूसरे नंबर पे देखो, there are people who provide services. बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो सेवाएं देते हैं, जो सर्विसेज करते हैं। हम्म, जैसे कि ब्लैक स्मिथ का काम करना हो गया, लोहार का काम, लोहे से चीज़ें बनाना, नर्स, नर्सिंग का काम लोग कर रहे हैं, है ना, मरीजों की देखभाल करना, टीचर्स हैं, लोग पढ़ा रहे हैं बच्चों को, है ना, टीचिंग का काम कर रहे हैं, वॉशरमैन हैं, वीवर्स हैं, बार्बर्स मतलब जो, अ, हेयर कटिंग वगैरह करते हैं, बार्बर्स हैं, साइकिल रिपेयर हैं, मैकेनिक्स हैं एंड सो ऑन, और भी बहुत तरह के कई तरह के काम वहाँ पे होते हैं। बात समझ में आई? तो वहाँ पे ये सब लोग हैं। पॉइंट नंबर थ्री देखो, there are some shopkeepers and traders, और वहाँ पे कई तरह के शॉपकीपर्स हैं और ट्रेडर्स हैं। तो मोर देन फाइव एक्टिविटीज़ हम यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं। I hope आपको समझ में आ गई होगी। इसमें कुछ बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है, जैसे काम हमारे गांव शहरों में आसपास हमारे गांव में मिल जाते हैं हमें, हम्म, लोग उन एक्टिविटीज़ में इंगेज मिलते हैं, कलपट्टू में भी इन्हीं एक्टिविटीज़ में इंगेज्ड हैं, है ना। ये हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, list the different types of people you have read, uh, about in Kalpattu who depend on farming. Who is the most, uh, who is the poorest, uh, among them, hmm? And why? तो देखो क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि different type of people you read in Kalpattu who depend on farming. पहला तो वो लोग हमें बताने हैं, अलग-अलग तरह के लोग जो कलपट्टू में रहते हैं और जो एग्रीकल्चर पर डिपेंड हैं, जो खेती करते हैं। हम्म, अलग-अलग किस्म के लोग कौन-कौन हैं, उनकी कैटेगरीज हमने बतानी है। फिर पूछ रहा है हमसे who is the poorest among them and why, और उन सब कैटेगरीज में सबसे गरीब कौन है और क्यों है, है ना। चलो आंसर समझते हैं।
So different type of people are there. वहाँ जो अलग अलग तरह के लोग हैं वो कौन हैं? वो है बिग लैंड ओनर, एक तो बड़े जमींदार हैं, जैसे रामालिंगम हमने पढ़ा था, है ना, बड़ा जमींदार है, खूब सारी ज़मीन है उसके पास। स्मॉल लैंड ओनर्स और फार्मर्स, एक छोटे लैंड ओनर्स और फार्मर्स हैं, उनके पास छोटी ज़मीनें हैं, छोटे खेत हैं, खेत कम मात्रा में है, है ना, वो हो गई। तीसरी कैटेगरी है, तीसरी जो कैटेगरी है वो है लैंडलेस फार्मर्स और लेबरर्स, है ना। तो तीसरी कैटेगरी में वो लोग हैं जो सबसे ज़्यादा कम रिसोर्सेज हैं जिनके पास, लैंडलेस फार्मर्स हैं और लेबरर्स हैं, उनके पास ज़मीनें नहीं है, मजदूरी वगैरह का काम करते हैं, राइट। अब नेक्स्ट पार्ट हमारा क्वेश्चन का क्या था कि हु डिपेंड ऑन फार्मिंग। तो ये तीन तरह की कैटेगरी हमने स्टडी की जो फार्मिंग पे डिपेंड है, है ना। अब इन सब में सबसे गरीब कौन है और क्यों है, अब इसका आंसर हम करेंगे। तो लैंडलेस फार्मर्स और labourers are the poorest among them because they have seasonal earning. तो जो लैंडलेस फार्मर्स हैं ना, जिनके पास ज़मीनें नहीं हैं, वो दूसरों के खेतों में काम करते हैं, और लेबरर्स जो दूसरों के खेतों में मजदूरी करते हैं, है ना। तो लैंडलेस फार्मर्स और लेबरर्स हैं ना, ये पुअरेस्ट हैं, ये उनमें सबसे ज़्यादा गरीब हैं। क्यों गरीब हैं? क्योंकि एग्रीकल्चर एक सीजनल एक्टिविटी है, उसमें सीजनल अर्निंग होती है, पूरा साल काम नहीं मिलता, राइट। नेक्स्ट पॉइंट है, they always have to look for work at other places after harvesting period is over and also paid very less. Harvesting time जब आता है ना, जब फसल कटाई का टाइम आता है, जब थोड़ा बहुत काम मिल जाता है, उसके बाद उन्हें जो है दूसरे जगहों पर जाना पड़ता है, कई अलग तरह के काम करने पड़ते हैं, है ना, और उनको पैसा भी बहुत कम मिलता है, इस वजह से वो लोग गरीब हैं। फिर थर्ड पॉइंट है, they do not have fix income. उनकी इनकम फिक्स नहीं है, काम मिल गया तो कुछ पैसे मिल गए, वो भी बहुत थोड़े, काम नहीं मिला तो नहीं मिले, किसी से पैसे मांगने पड़ते हैं, उधार लेने पड़ते हैं, तो ये कंडीशन में वो लोग रहते हैं। Sometimes they went without work, कई बार काम मिलता नहीं है, है ना। तो इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ा था कि इस कंडीशन में कौन है, इस कंडीशन में हमने एक कैरेक्टर स्टडी किया था, वो था तुलसी। तो तुलसी जो है वो सबसे ज़्यादा पुअरेस्ट है, यानी कि in this chapter Tulsi is the poorest, Tulsi सबसे ज़्यादा गरीब है। अगला क्वेश्चन देखो, Imagine you are a member of fishing family. भाई कल्पना कीजिए कि आप एक फिशिंग फैमिली के मेंबर हैं, आपके परिवार के लोग मछली पकड़ते हैं, है ना। And you are discussing whether to take a loan from the bank for an engine. और आपके घर में क्या डिस्कशन चल रहा है कि भाई एक लोन लिया जाए बैंक से, एक इंजन खरीदेंगे। तो what would you से, आप क्या कहेंगे इस बात पे? घर में लोन लेने की बात हो रही है, है ना, फिशिंग फैमिली से आप बिलोंग करते हैं, आपको मानना है, सही इमेजिन करना है, तो आपका इस पे क्या पॉइंट ऑफ व्यू होगा, आप क्या कहेंगे, ये पूछा गया है। तो देखो क्या कहेंगे, If I were a member of fishing family then I must say yes. Yes कहेंगे भाई। क्यों यस कहेंगे? उसके पीछे कई सारे कारण हैं। कारण ये है कि जो लोन हम लेंगे ना, उससे हम इंजन खरीदेंगे। इंजन महँगा होता है, हम्म? तो इंजन हम खरीदेंगे तो उस इंजन से हम क्या करेंगे, अपना जो बिजनेस है उसको थोड़ा बढ़ाएँगे, उससे हम ज़्यादा मछली पकड़ पाएँगे, अपने काम को जो है और ज़्यादा बेटर कर पाएँगे, हम्म, कम टाइम में ज़्यादा काम हो पाएगा। देखो होता क्या है कि इंजन कॉस्टली होता है, वैसे ले नहीं सकते तो लोन लेना पड़ेगा। और कहाँ से लोन लिया जाए तो बैंक सबसे सही ऑप्शन है, सबसे अच्छा ऑप्शन है, ट्रस्टेड इंस्टीट्यूशन है, हम उस पर ट्रस्ट कर सकते हैं, तो वहाँ से बैंक लोन लिया जा सकता है। अब लोन क्यों लिया जा सकता है उसके भी कुछ कारण हैं, ट्रस्ट, ट्रस्टेड होने के भी कुछ कारण हैं। वो क्या है, they have fixed terms and rates, कि भाई बैंक जो लोन हमें देता है ना, तो वो कुछ फिक्स टर्म्स पे देता है, फिक्स इंटरेस्ट रेट पे देता है, है ना, तो उसमें कोई फेरबदल नहीं करता वो। वो ऐसा नहीं है लैंड, लैंडलॉर्ड की तरह कि कभी, अ, जो है कुछ फेरबदल कर दी या कुछ बहुत ज़्यादा सख्ती बरतेगा, नहीं, ऐसा नहीं है। तो बैंक के फिक्स टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं जो लोन लेने के टाइम आपको वो क्लियर कर देता है, उन्हीं पे फिर आपका लोन चलेगा, राइट। तो ट्रस्टेड सोर्स है। आखिरी पॉइंट देखो, they will not ask for share in your profit. हम्म, तो जो भी फैमिली प्रॉफिट कमाएगी वो उसका प्रॉफिट में कोई शेयर नहीं लेगा, वो तो बस अपना इंटरेस्ट लेगा, दैट्स इट. इसलिए वो रिलायबल है, है ना। और buying an engine will increase the income, और ये तो है ही है, इंजन खरीदेंगे तो इनकम फैमिली की बढ़ेगी। तो सीधी सीधी बात यह है कि भाई अगर लोन लेंगे, फैमिली लोन लेने की बात कर रही है, तो हमारा आंसर क्या होगा, येस होगा। क्यों होगा? क्योंकि फैमिली का बिजनेस बढ़ाना है, इनकम बढ़ानी है, इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है ना। बैंक ट्रस्टेड ऑप्शन है, ठीक है। बैंक के जो टर्म्स एंड कंडीशन और जो इंटरेस्ट रेट होते हैं वो फिक्स होते हैं, और इनकम तो बढ़ानी है ही है। बैंक जो है रिलायबल सोर्स है, वो लैंडलॉर्ड की तरह अपनी कंडीशंस बदलता नहीं है, हमारा जो प्रॉफिट आता है उसमें शेयर नहीं माँगता है। बात समझ में आ गई? चलो अगला question. Poor rural labourers like Tulsi often do not have access to good medical facilities, good schools and other resources. हम्म, तो जो गरीब लोग हैं ना, गांव में रहने वाले जो रूरल मजदूर हैं, जो मजदूर हैं गांव में जो रहते हैं, जैसे कि तुलसी, तो उन लोगों के पास मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं है, अच्छे स्कूल में बच्चों को नहीं भेज सकते, और भी बहुत सारे दूसरे रिसोर्सेज उनके पास नहीं है, है ना। You have read about, uh, inequality in the first unit of this text. और इस बुक के शुरुआत में ही आपने फर्स्ट यूनिट में क्या पढ़ा था? इनइक्वालिटी के बारे में, गैर बराबरी के बारे में। कुछ लोग बहुत ऊपर हैं, कुछ नीचे हैं, यानी कि कुछ के पास बहुत ज़्यादा पैसा है, कुछ के पास बहुत कम पैसा है। इनइक्वालिटी है, गैर बराबरी है समाज में। So the difference between her and Ramalingam is one of inequality. हमने इस चैप्टर में भी यही एग्जाम्पल देखा, रामालिंगम और तुलसी के बीच में क्या चीज़ है? इनइक्वालिटी है। रामालिंगम बहुत अमीर है और तुलसी बहुत गरीब है, तो इनइक्वालिटी है, गैर बराबरी है। Do you think this is a fair situation? क्या आप ये मानते हो कि ये जो सिचुएशन है, ये जो कंडीशन है, ये सही है, ये अच्छी है, ऐसी ही होनी चाहिए? क्या आप ऐसा मानते हो? What do you think can be done? और क्या किया जा सकता है? अगर आपको इसमें कुछ गड़बड़ लगती है तो क्या किया जा सकता है? डिस्कस इन क्लास, क्लास में डिस्कशन करना है, है ना। तो आंसर देखो, तो पहली बात तो ये है, रामालिंगम तो बहुत अमीर और तुलसी बहुत ज़्यादा गरीब, तो ये जो सिचुएशन है ना, ये फेयर नहीं है, it's not a fair situation. तो ये फेयर सिचुएशन तो बिल्कुल भी नहीं है। हम्म, तो क्या होना चाहिए? There should be equal opportunities for all. भाई सभी लोगों के लिए इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए, बराबरी होनी चाहिए, राइट। और क्या क्या होना चाहिए, उनकी कंडीशन कैसे बेटर हो सकती है। So effort should be made to promote education among poor, है ना। जो गरीब लोग हैं उनमें भी एजुकेशन प्रमोट की जानी चाहिए, सब तक एजुकेशन की पहुंच हो और सब अपने बच्चों को पढ़ा पाए, राइट। तो एजुकेशन सबको मिले ताकि वो लोग अपने राइट्स के बारे में अवेयर हो सकें, पढ़ लिख सकें, राइट। नेक्स्ट है point number 4, medical facilities should be available to all. सबको मेडिकल फैसिलिटीज़ मिलें ताकि सब स्वस्थ रहें और अपना काम ढंग से करते रहें, और काम ढंग से कर पाएंगे तो पैसा कमा पाएंगे, उनकी कंडीशन बेटर हो पाएगी। हम्म, तो मेडिकल फैसिलिटीज़ सबको मिले। और पॉइंट नंबर 5 है, there should be ceiling of land. Ceiling of land का मतलब क्या है कि गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए, जिन लोगों के पास ज़्यादा ज़मीनें हैं ना, तो उनके पास से ज़मीनें कुछ ले लेनी चाहिए, लैंड को सीलिंग, लैंड सीलिंग करना चाहिए। तो उनकी एक्स्ट्रा ज़मीनें जब ले ली और फिर वो किन को प्रोवाइड की जा सकती हैं, वो गरीब लोगों को प्रोवाइड करी जा सकती हैं, है ना। तो लैंड सीलिंग जब होगा, so it will help everyone to have some land. तो जो जिनके पास लैंड नहीं है, जो लैंडलेस हैं, उनको गवर्नमेंट फिर वो ज़मीन देगी। तो एक्स्ट्रा ज़मीन उन लोगों से ले लेगी और जो गरीब लोग हैं उनको ज़मीन दे दी जाएगी। उससे क्या होगा कि उन गरीब लोगों के पास भी, लैंडलेस पीपल के पास भी सर्वाइवल का, लाइवलीहुड का कोई सोर्स जनरेट हो जाएगा, है ना। वो भी उस ज़मीन पर खेती वगैरह कर पाएंगे। तो लैंड सीलिंग, तो इस, तो ये बिल्कुल भी फेयर सिचुएशन नहीं है। हम्म, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ होनी चाहिए, एजुकेशन सबको मिले, मेडिकल फैसिलिटीज़ सबको मिले, और लैंड सीलिंग करके जिनके पास ज़मीनें कम हैं उनको ज़मीनें दी जाएं। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर 5 है, what do you think the government can do to help farmers like Shekhar when they get into debt? Discuss. मतलब सरकार क्या कर सकती है शेखर जैसे छोटे फार्मर्स के लिए जब वो कर्ज के जाल में फंस जाएं, तो अगर वो डेट में फंस जाएं, वो कर्ज के जाल में फंस जाएं, तो गवर्नमेंट क्या कर सकती है, मद-, सरकार उनकी कैसे मदद कर सकती है उनको कर्जे से बचाने के लिए, राइट। आंसर देखो, तो गवर्नमेंट क्या-क्या कर सकती है। पहला पॉइंट है the cultivation can be insured, कि जो ऐसे छोटे फार्मर है ना, उनकी जो फसल, वो लोग जो फसल उगाते हैं उस फसल को इंश्योर किया जा सकता है, यानी कि उस पर गवर्नमेंट इंश्योरेंस दे सकती है। तो अगर किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है, किसी कैलामिटी की वजह से, किसी महामारी की वजह से फसलों में कोई बीमारी आ गई या किसी, अ, बाढ़ वगैरह सूखे वगैरह की वजह से अगर फसल ख़राब हो गई तो उनको प-, पैसा मिल जाएगा, इंश्योरेंस का अमाउंट मिल जाएगा, राइट। तो उनकी क्रॉप्स को, उनकी कल्टीवेशन को इंश्योर कर सकती है, है ना, इंश्योरेंस दे सकती है, पहला पॉइंट। सेकंड पॉइंट देखो, provisions of easy farming loans from the banks at low rate of interest. तो उनको है ना, छोटे फार्मर्स को पैसे की ज़रूरत रहती है, बीज खरीदने के लिए, खाद खरीदने के लिए, छोटे मोटे एग्रीकल्चर टूल्स खरीदने के लिए, तो उनको लोन दे सकती है बहुत कम इंटरेस्ट रेट पे। कौन दे सकता है? बैंक दे सकते हैं। तो बैंक को ऐसा मोटिवेशन दिया जाए, उनको ऐसी गाइडलाइंस दी जाए, तो ये प्रोविज़न हो सकता है, ये नियम हो सकता है, है ना। थर्ड पॉइंट है provision of subsidised fertilisers, pesticides and H Y V seeds. ये जो सब्सिडाइज्ड है इसका मतलब क्या है, यानी कि सरकार सब्सिडी दे सकती है। सब्सिडी का मतलब छूट, जो कीमत है ना, एक्चुअल जो कीमत है उसमें छूट दे दी, भाई पचास परसेंट की दे दी, साठ परसेंट की दे दी, ठीक है, थर्टी परसेंट की दे दी, तो कितना भी उसका जो अमाउंट है उसको थोड़ा कम करके किसानों को वो चीज़ बेच, बेची जा सकती है। तो सब्सिडी देकर सब्सिडाइज्ड रेट पर उनको फर्टिलाइजर्स, यानी कि उनको जो खाद दी जा सकती हैं, केमिकल, अ, फर्टिलाइजर्स, मैन्योर वगैरह वो खाद दी जा सकती है, पेस्टिसाइड्स दिए जा सकते हैं और H Y V seeds, high yielding variety वाले अच्छे सीड्स उनको दिए जा सकते हैं कम रेट पर छूट के साथ, सब्सिडी के साथ, राइट। पॉइंट नंबर फोर है farming schools, trainings and help should be provided at no cost. और किसानों को नई नई टेक्निक्स सिखाई जानी चाहिए एग्रीकल्चर को लेकर, ताकि वो अपना प्रोडक्शन बढ़ा सकें, अपनी कंडीशन बेटर कर सकें। फार्मिंग स्कूल्स होने चाहिए जहाँ किसानों को ट्रेनिंग्स मिले, है ना, और ये सब चीज़ें उनको फ्री ऑफ कॉस्ट देनी चाहिए। क्यों? किसान के पास इतना पैसा नहीं होता कि वो अब खुद को ट्रेनिंग में जो है पैसा लगाए, और ना ही इतना समय होता है, तो उसके लिए गवर्नमेंट को कुछ इस तरह के स्टेप्स उठाने चाहिए। एक बार आंसर को समाप्त करते हैं, क्या-क्या होना चाहिए। नंबर वन, कल्टीवेशन यानी कि क्रॉप के ऊपर इंश्योरेंस मिले उन्हें, है ना। Provision of easy farming loans, easy farming loan मिले कम इंटरेस्ट रेट पे, है ना, और सब्सिडाइज्ड रेट के ऊपर उन्हें फर्टिलाइजर्स मिले, पेस्टिसाइड्स, एच वाई वी सीड्स मिले और ट्रेनिंग्स उन्हें हो। हालांकि ये सब चीज़ें अभी भी हो रही हैं, लेकिन पर्याप्त नहीं है। जहां हमारे देश में इतने ज़्यादा लोग, एक बड़ा सेक्शन पॉपुलेशन का खेती के कामों में इंगेज्ड है, तो वहाँ पे इतना पर्याप्त नहीं है और ज़्यादा होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Compare the situation of Shekhar and Ramalingam by filling out the following tables. तो इसमें एक टेबल है जिसमें एक बड़ा जो है जमींदार है, लैंडलॉर्ड है, और एक शेखर एक छोटा फार्मर है, उन दोनों की कंडीशन को कंपेयर हमें करना है और इससे हमारी एक समझ बनेगी कि कितना उनमें डिफरेंस है, है ना। तो ये देखो, फर्स्ट पॉइंट है लैंड कल्टीवेटेड। तो शेखर के पास कितनी लैंड है और रामालिंगम के पास कितनी लैंड है जिस पर कल्टीवेशन होता है, जिस पर खेती होती है। शेखर के पास सिर्फ दो एकड़ लैंड है, रामालिंगम के पास ट्वेंटी एकड़्स लैंड है। तो कहाँ टू और कहाँ ट्वेंटी, बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ गया है ना, अनइक्वालिटी है ना। तो ये चीज़ हो गई। सेकंड है लेबर रिक्वायर्ड। तो शेखर को लेबर यानी कि बाहर से मजदूर बुला के अपने खेतों में काम करवाना पड़ता है? नहीं, लेबर नॉट रिक्वायर्ड। उसे जो लेबर देनी होती है वो उसके फैमिली मेम्बर है और वो खुद ही जो है उसमें काम कर लेता है, दैट्स इट. लेकिन रामालिंगम के पास बहुत ज़्यादा ज़मीन है तो labour required in large numbers, उसको बहुत ज़्यादा मजदूरों की ज़रूरत पड़ती है, बहुत सारा काम कराना पड़ता है, ठीक है, ये चीज़ें हैं। थर्ड है लोन्स रिक्वायर्ड। क्या लोन रिक्वायर्ड है? बिल्कुल, शेखर को लोन रिक्वायर है, yes for seeds and fertilizers. तो शेखर को तो अपनी छोटी छोटी ज़रूरतें पूरी करने के लिए, जैसे बीज खरीदने के लिए, फर्टिलाइजर खरीदने के लिए भी लोन की ज़रूरत पड़ती है। रामालिंगम, रामा, रामालिंगम को लोन रिक्वायर है इस तरह की चीज़ों के लिए? नहीं, not required for agricultural needs. कम से कम अपनी खेती की ज़रूरतों के लिए, ये खाद बीज खरीदने के लिए तो उसे लोन खरीदने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अगर उसे लोन रिक्वायर है तो कुछ बड़ा काम करने के लिए, yes for setting up for rice mills, जैसे कि उसे कोई चावल का मिल सेटअप करना है तो ऐसे बड़े कामों के लिए उसे लोन रिक्वायर्ड है। सेलिंग ऑफ हार्वेस्ट, फसल को बेचना। तो शेखर जो है वो कैसे बेचेगा? वो लो कॉस्ट में बेचेगा, उसे लो कॉस्ट में बेचनी पड़ेगी। हम्म, लो कॉस्ट में क्यों बेचनी पड़ेगी? लैंड ओनर से उसने क्या लिया था? लोन लिया था लैंडलॉर्ड से, और उस लैंडलॉर्ड्स को जो है या उस जमींदार, गांव का जो जमींदार है उसको लो कॉस्ट पे, सस्ती कीमत पर बेचेगा। तो शेखर लो कॉस्ट पे अपनी फसल बेचेगा। Ramalingam sell at high cost to the traders, और वो, वो हाई कॉस्ट पे बेचेगा, ऊंची कीमत पर बेचेगा, और किसको बेचेगा? ट्रेडर्स को बेचेगा, तो वो ज़्यादा बेनिफिट कमाएगा। शेखर बहुत कम बेनिफिट कमाएगा, ठीक है। लास्ट पॉइंट है other work done by them, और कोई दूसरा काम उनके द्वारा जो किया जाता है वो, तो और वो क्या काम करते हैं? तो labour in Ramalingam's rice mill. तो शेखर जो है वो एज ए लेबर काम करता है रामालिंगम के मिल में, तो उसे एक लेबर के तौर पे भी काम करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि उससे उस छोटी ज़मीन से, उस छोटी खेती से, थोड़ी खेती से उसका गुजारा नहीं होता। रामालिंगम।
Own rice mills and several shops. Ramalingam जो है उसके पास खेती तो है ही बहुत ज़्यादा, लेकिन वो क्या करता है और अदर वर्क क्या करता है, वो राइस मिल चला रहा है, ठीक है, और बहुत सारी दुकानें भी चला रहा है। तो ये सब चीज़ें हो रही हैं। तो शेखर में और रामालिंगम में भी हमें इनइक्वालिटी नज़र आती है। उनकी जो प्रॉफिट अर्निंग है उसमें भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। उनकी जो कंडीशंस हैं जो है अपनी चीज़ें बेचने की वो भी अलग-अलग हैं, ठीक है, उनकी अर्निंग भी अलग-अलग है। तो इस तरीके से इनमें डिफरेंस है। और ये डिफरेंस सिर्फ शेखर और रामालिंगम का नहीं है, ये डिफरेंस हमारे देश में बहुत सारे छोटे और बड़े किसानों के बीच में है। तो वो कंसेप्ट हमें समझना है, वो डिफरेंस हमें इससे समझना है। शेखर और रामालिंगम तो सिर्फ दो कैरेक्टर हैं, लेकिन असल में ये सच्चाई हमारे देश में है। बहुत सारे छोटे किसान हैं और बहुत कम बड़े किसान हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेस हैं, बहुत ज़्यादा लैंड है, और शेखर जैसे छोटे किसान हैं। तो यहाँ पे इसीलिए गवर्नमेंट्स के स्टेप हमने पढ़े कि गवर्नमेंट को क्या करना चाहिए उनकी कंडीशन को बेटर करने के लिए, राइट। तो यहाँ पे हमारे सारे क्वेश्चन आंसर्स डिस्कस होते हैं। Thanks for watching, bye bye.